इस वीडियो में हम जानेंगे कि Team Master Pro एप की हेल्प से आप किसी भी fantasy platform में मातर एक मिनिट में multiple teams कैसे बना सकते हैं जब आप Team Master Pro एप ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको Sign In With Google पर क्लिक करके आपके Gmail ID Team Master Pro एप को रजिस्टर करना है इसके बाद जब एप ओपन होगी तो आपको Sports के अलग-अलग categories दिखाई देगी यदि आप cricket में Teams बनाना चाहते हैं तो दिखाई गए Sports से select कीजिए और select करने के बाद आपको अलग-अलग match दिखाई देंगे इन में से जिस भी match के ले आप Teams बनाना चाहते हैं उस match को आप select कीजिए इसके बाद आपको Team Layout स्क्रीन दिखाई देगी यहाँ पर आपको अलग-अलग option दिखाई देंगे इन में से आपको Manual Teams में क्लिक करके आपको आपकी टीम का Layout सेलेट करना होगा जैसे की 1-3 विकेट कीपर, 1-5 बेटर, 2-3 ओल राउंडर और 3-6 बोलर इसके बाद जब आप select player पर क्लिक करेंगे तो आपको player वाली स्क्रीन दिखाई देगी यहाँ पर आपको आपके analysis के according जो भी player आपकी टीम में चाहते हैं वो select करने होगे यहाँ पर आपको minimum 12 player select करने होगे ज्यान रहे कि static analysis करने के बाद ही आपको player चूज करना है player को select करने के बाद select star player पर क्लिक करने के बाद आपको आपके star player select करने होगे और इनी star player में से कोई आपको captain और vice captain भी select करने होगे ज्यान रहे आपके start player आपके सभी teams में available होगे इसके बाद आपके players और start player के selection के आदार पर अलग-अलग platform के लिए कुछ teams की combination बनके आएंगे इन combination को आपको view teams पर click करके देखना होगा इसके बाद जिस भी platform के लिए आप team बनाना चाहते हैं उस platform पर click करके जो भी teams आप आपके platform में बनाना चाहते हैं उन teams को select करना होगा अब आपके द्वारा बनाई के team को आप आपके platform में जाके देख सकते हैं